जय जय शनिदेव मकर राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से आपके दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों बात करेंगे बुधवार इकतीस जुलाई का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो आइए राशिफल से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। आज बुधवार इकतीस जुलाई 2024, श्रावण कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि, विक्रमी संवत दो हज़ार इक्यासी। आज का सूर्योदय पाँच बज के बयालीस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त सात बज के तेरह मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा आज के दिन चंद्रमा वृष राशि में रहेंगे दस बज के पंद्रह मिनट रात तक, उसके बाद मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बात करेंगे आज के शुभ मुहूर्तों की, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के अठारह मिनट से सुबह पाँच बजे तक। अभिजीत मुहूर्त आज नहीं रहेगा। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के बयालीस मिनट से शाम तीन बज के छत्तीस मिनट तक। आज अमृत काल का समय रहेगा सात बज के दो मिनट सुबह से लेकर आठ बज के सैंतीस मिनट सुबह तक। आज सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना है जो कि पूरे दिन बना रहेगा। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ कार्य आरंभ कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा बारह बज के सत्ताईस मिनट दोपहर बाद से लेकर दो बज के नौ मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत ना करें। अब बात कर लेते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो मकर राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए आनंदमय रहने वाला है। आपको अपने कामकाज पर पूरा ध्यान देने की आवश्यकता है। आपका कोई संपत्ति संबंधित विवाद या लंबे समय से कानून में चल रहा था तो वह भी आज सुलझता हुआ दिखाई देगा। लेकिन आपको लेन देन आज के दिन बहुत ही सावधान रहकर करना होगा। आप कुछ नए व्यक्तियों से संपर्क भी बढ़ा सकते हैं जो आपके व्यापार व्यवसाय को विदेशों तक लेकर के जा सकते हैं। विद्यार्थियों को यदि कुछ विषयों में बदलाव करना चाह रहे हैं तो उसके लिए अपने सीनियर से सलाह मशवरा अवश्य करें। आज का दिन आपके लिए सुख समृद्धि बढ़ाने वाला रहेगा। ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से आप कोई लेन देन ना करें। राजनीति में कार्यरत लोगों के आकर्षण को देखकर उनके कुछ नए मित्र भी बन सकते हैं। आपको अपने समय का सदुपयोग करना होगा और इधर उधर बैठकर खाली समय व्यतीत ना करें। आपके कुछ शत्रु आपसे किसी बात को लेकर ईर्ष्या कर सकते हैं। आप अपनी योजनाओं पर पूरा ध्यान देंगे। मकर राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए व्यवसाय में उतार चढ़ाव लेकर आएगा। आप किसी काम को लेकर यदि परेशान चल रहे थे तो वह भी दूर होगा। परिवार के किसी सदस्य की बात सुनकर आप नाराज हो सकते हैं। अविवाहित जातकों के साथी से आज मेल मुलाकात हो सकती है, जिससे मिलकर उन्हें अत्यंत खुशी होगी। आपको किसी सरकारी योजना का पूरा लाभ मिलेगा। आपकी संतान आपसे किसी चीज़ की फरमाइश भी कर सकती है। साथ ही आज का दिन आपके लिए आय के सोर्स को बढ़ाने वाला भी रहेगा। आपको अपने किसी मित्र की ओर से कोई बड़ी खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। कार्य क्षेत्र में आपको कामों से अच्छा फायदा देखने को मिलेगा। साथ ही किसी दूर रह रहे परिजन से कोई खुशखबरी सुनने को मिलेगी। विद्यार्थियों को अपने ज्ञान को बढ़ाने पर पूरा ध्यान और जोर लगाना चाहिए। आपको अपनी दिनचर्या को बेहतर बनाने के लिए अपने लिए भी कुछ समय निकालना बेहतर रहेगा। मकर राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए लंबे समय से रुके हुए कामों को पूरा करने के लिए भी रहेगा। बिजनेस में भी आपको किसी योजना पर यदि विराम लगा हुआ था तो आप उसको फिर से शुरुआत कर सकते हैं। आपका कोई सहयोगी आपकी किसी बात से नाराज हो सकता है। यदि ऐसा हो तो आपको उन्हें मनाने की कोशिश करनी होगी। आप अपने धन को लेकर भविष्य की कोई प्लानिंग कर सकते हैं, जिससे आप किसी सरकारी योजना में धन लगाएंगे तो आपके लिए बेहतर साबित होगा। साथ ही आज आपको अपनी मेहनत का पूरा फल मिलेगा और आप अपनी आय को बढ़ाने के स्रोतों पर भी पूरा ध्यान देंगे। आस पड़ोस के किसी विवाद में पड़ने से आज आपको बचना होगा। कार्य क्षेत्र में आपको कोई जिम्मेदारी भरा काम भी दिया जा सकता है। आपका मन किसी बात को लेकर थोड़ा सा परेशान रहेगा। माताजी से आपकी किसी बात को लेकर बहसबाजी भी हो सकती है। जीवन साथी को नौकरी में प्रमोशन मिलने से आप काफ़ी प्रसन्न रहेंगे। मकर राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए भाग्य के दृष्टिकोण से अच्छा रहेगा। आपके व्यवसाय में मन मुताबिक लाभ मिल सकता है, लेकिन आपको अपनी मेहनत जारी रखनी होगी। नौकरी में कार्यरत लोग यदि किसी दूसरी नौकरी के लिए अप्लाई करेंगे तो वहां से भी उन्हें कोई ऑफर आ सकता है। आपकी यश व कीर्ति बढ़ेगी। साथ ही अपने आसपास रह रहे शत्रुओं से सावधान रहने की भी आवश्यकता है। वैवाहिक जीवन आज लगभग बेहतर ही कहा जा सकता है। आप कुछ नए लोगों से मेलजोल बढ़ाने में भी कामयाब रहेंगे जो आपके व्यवसाय में आपकी मदद करेंगे। धार्मिक कार्यक्रमों में भी आप हिस्सा लेंगे। जो लोग इलेक्ट्रॉनिक का काम करते हैं उन्हें कोई अच्छा मुनाफा हो सकता है। आपको पार्टनरशिप में किसी काम को करना बेहतर रहेगा। तो मकर राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। तब तक के लिए जय शनिदेव।